नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने YouTube channel का हैंडल चेंज कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आपको नहीं पता है कि आखिर हैंडल कैसे चेंज किया जाता है तो वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना। मैं स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा कि आखिर आसानी से आप कैसे अपने YouTube channel का हैंडल चेंज कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ कि हैंडल जो होता है, जैसे मान लीजिए मेरे चैनल का नेम है technolite sp, तो इस technolite sp के आगे जो है एट द रेट लगा दिया जाता है तो youtube handle हो जाता है। youtube handle का एक फ़ायदा ये होता है कि जब भी आपका जो है चैनल आपके हैंडल से जो है जो भी सर्च करेगा तो उसके सामने केवल आपका ही चैनल जाएगा। क्यों? क्योंकि एक नेम से एक चैनल को केवल एक ही हैंडल मिलता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए मैंने अपने चैनल के नेम से at the rate technolite S P इस नेम से हैंडल क्रिएट कर लिया है, तो इस नेम से किसी और चैनल को, किसी और व्यक्ति को इस नेम का हैंडल यूट्यूब नहीं देगा। तो दोस्तों यही फ़ायदा है। कहने का मतलब कि एक चैनल के नेम से एक ही हैंडल बनेगा, उसके एक मतलब हैंडल होते हुए दूसरा उस नाम से कोई भी हैंडल नहीं बना सकता है। तो उस हैंडल से जो भी सर्च करेगा आपके चैनल को या किसी भी चैनल को, तो उसके सामने केवल उसी का चैनल जाएगा जिसने उस नेम का हैंडल अपने चैनल का बना रखा होगा। तो यही फ़ायदा है। तो दोस्तों कैसे चेंज करना है, वीडियो को ध्यान से देखो। मैं अपना मोबाइल फ़ोन ले लेता हूँ और आपको सिखाता हूँ। तो आपको करना क्या है, जो जो मैं अपने मोबाइल फ़ोन में करूँगा सेम आपको वैसे भी करना है और आपके जो है चैनल का हैंडल आसानी से चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन आपको साइड में दिखाई दे रही होगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फ़ोन में अपना यूट्यूब ओपन कर लेना है, मतलब कि यूट्यूब का एप्लीकेशन। जब यूट्यूब का एप्लीकेशन जो है आप ओपन कर लेंगे तो आपको ऊपर कोने में लोगो दिखाई देगा आपके चैनल का। तो लोगो पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। लोगो पर क्लिक करने के बाद आपको योर चैनल का ऑप्शन मिलेगा। तो चैनल अपना ओपन करने के लिए योर चैनल पर क्लिक कर देना है। योर चैनल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से आपके चैनल का होम पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि मैनेज वीडियोज़ के बगल में यहाँ पे आप देख सकते हैं पेंसिल का आइकन है, तो इस पेंसिल के आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे ऊपर मिलेगा नेम का जो है ऑप्शन, उसके बाद नीचे आपको हैंडल का ऑप्शन मिलेगा। आप देख सकते हैं मेरे चैनल का नेम है जो है विद्या यस, उसके आगे एट द रेट लगा हुआ है, यही होता है हैंडल। तो यही है हैंडल। इसको बदलने के लिए आपको क्या करना है, इसके सामने पेंसिल का आइकन है, तो पेंसिल के आइकन पर आपको क्लिक करना है इस तरह से। यहाँ पर जो है पेंसिल के आइकन पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो बदलने के लिए आपको क्या करना है, इसको डिलीट कर देना है। तो आपके चैनल का नेम डिलीट हो जाएगा, लेकिन एट द रेट जो लगा है वो यहाँ पे लगा ही रहेगा, वो डिलीट नहीं होगा। तो आपको जो भी अपने चैनल का हैंडल रखना है उसको यहाँ पे टाइप कर देना है। आपको समझाने के लिए मैं जैसे यहाँ पे टाइप कर देता हूँ अपने चैनल का नाम, जैसे कि टेक्नोलाइट, technolite sp.
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये सर्च करेगा कि ये अवेलेबल है, आपको मिलेगा कि नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बता रहा है कि this handle is already taken, मतलब कि जो नेम मैंने डाला है हैंडल क्रिएट करने के लिए वो नेम ऑलरेडी मतलब पहले से ही किसी ने बना रखा है, ये मुझे नहीं मिलेगा। कहने का मतलब कि अगर एक नेम से किसी ने क्रिएट कर रखा है हैंडल तो वो आपको नहीं मिलेगा। तो इस नेम से मैंने खुद अपने चैनल पर जो है मतलब अपने चैनल का हैंडल बना रखा है तो जो है ये मुझे नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आपको कुछ बदल कर डालना पड़ेगा, जो अवेलेबल होगा वही आपको मिलेगा। यहाँ पे ये कह रहा है कि ट्राई this one, नीचे technolite sp 595 कह रहा है कि ये आप ट्राई कर सकते हैं, ये खाली है, अवेलेबल है, ये आपको मिल सकता है। तो अगर अगर आपको इस तरह से कोई सजेस्ट करे, अगर आपको ये पसंद हो तो आपको इसे क्लिक करके जो है यहाँ पे सेव का ऑप्शन जो ब्लैंक दिख रहा है तो ये काम करने लगेगा। यहाँ पे आप जो है क्लिकेबल हो जाएगा, तो आप क्लिक करके सेव कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं पसंद है तो आपको यहाँ से जो है डिलीट कर देना है, कुछ दूसरा ट्राई करना है। जैसे कि मैंने इसमें कुछ डिलीट कर दिया दोबारा से, तो आपको कुछ दूसरा ऐड करना है जो कि यूनिक हो, किसी ने उस नाम से ना बना रखा हो। तो जब आप यहाँ पे यूनिक डालेंगे तो यहाँ पे सेव का ऑप्शन जो है आपका ओपन हो जाएगा। तो इसी सेव पर आपको क्लिक कर देना है और आपका जो है हैंडल चेंज हो जाएगा आसानी से। तो दोस्तों मुझे अपने चैनल का जो है हैंडल चेंज नहीं करना है तो मैं बैक आ जाता हूं दोस्तों। तो इसी तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल का हैंडल आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों पे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको आगे भी हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी दोस्तों। तो फिर मिलूंगा किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद।